Hello everyone, welcome back. आज हम हाई स्कूल बोर्ड एग्जामिनेशन में पूछे जाने वाले हिंदी विषय के महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न को देखेंगे। तो ये सारे प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये वायरल मॉडल पेपर से लिए गए हैं। तो एक एक करके देखते हैं। पहला क्वेश्चन दिया है कि रसमीमांसा के लेखक हैं। तो रसमीमांसा के लेखक कौन है, एक एक करके देखते हैं। इसमें चार विकल्प दिया है। क दिया है जयशंकर प्रसाद जी हैं, ख दिया है हजारी प्रसाद जी हैं, ग दिया है प्रेमचंद जी हैं और घ दिया है रामचंद्र शुक्ल हैं। तो रसमीमांसा के लेखक कौन है, आप अंदाज़ा लगाइए कौन हो सकते हैं। तो जो रसमीमांसा के लेखक हैं, यह ऑप्शन आपका घ सही है कि रामचंद्र शुक्ल जी रसमीमांसा के लेखक हैं। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। दो दिया है कि भारत दुर्दशा किस विधा की रचना है। तो इसमें तमाम सारी विधाएं पूछी जाती हैं, यानी भारत दुर्दशा किस विधा की रचना है, यह जीवनी है कि आत्मकथा है कि रेखा चित्र है कि एकांकी है। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें कौन सा सही है आपको बताना है। तो जो भारत दुर्दशा है वह कौन सी विधा है, जीवनी है कि आत्मकथा की रेखा चित्र की एकांकी है। तो यह जो ऑप्शन हमारा घ है एकांकी, यानी भारत दुर्दशा एक एकांकी है। तो ऑप्शन हमारा जो घ है वह सही है। अगला क्वेश्चन दे रहा है कि शेखर एक जीवनी किस विधा की रचना है। तो इसमें भी विधा बताना है, शेखर एक जीवनी किस विधा की रचना है, इसमें आपको बताना है। ऑप्शन दिया है कहानी है, ख दिया है जीवनी है, ग दिया है नाटक है और घ दिया है उपन्यास है। तो इसमें आप बताइए कौन सा, यानी शेखर एक जीवनी किस विधा की रचना है। तो इसका जो ऑप्शन है, ऑप्शन हमारा जो ग है नाटक, यानी शेखर एक जीवनी नाटक है, नाटक विधा की रचना है। तो इस तरह से आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में प्रश्न पूछे जाएंगे और ये सारे प्रश्न कहीं ना कहीं बोर्ड एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है 2024 के बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए। क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। दिया है कि हिंदी की प्रथम कहानी कौन सी है। तो हिंदी की प्रथम कहानी कौन सी मानी जाती है। क दिया है रानी केतकी की कहानी, ख दिया है ममता, ग दिया है इंदुमती और घ दिया है वापसी। इसमें कौन सी जो कहानी है वह हिंदी की प्रथम कहानी मानी जाती है। तो इसका जो ऑप्शन है ग, ग हमारा इंदुमती, यह हिंदी की प्रथम कहानी मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। दिया है कि सन 1919 से 1938 तक का संबंध है, किससे संबंध है। तो क दे रहा है शुक्ल युग से है, ख दे रहा है भारतेंदु युग से है, ग दे रहा है प्रसाद युग से है और घ दे रहा है सभी से है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही है, आप अंदाज़ा लगाइए कि सन 1919 से लेकर 1938 तक का संबंध किस युग से रहा है। तो ऑप्शन हमारा जो क है, क सही है कि भारतीय सॉरी शुक्ल युग से, कि 1919 से 1938 तक का संबंध शुक्ल युग से रहा है। अब प्रश्न नंबर छः देखते हैं।
प्रश्न नंबर छः दिया है कि निम्नलिखित में से रीतिकाल की रचना है। तो इसमें कुछ रचनाओं के नाम दिए गए हैं, इसमें से रीतिकाल की रचना कौन सी आपको बताना है। क दिया है प्रिय प्रवास है, ख दिया है प्रेम माधुरी है, ग दिया है रामचंद्रिका है और घ दिया है रामचरितमानस है। इसमें से कौन सही है आपको छांट करके बताना है कि निम्नलिखित में से रीतिकाल की रचना कौन सी है। तो रीतिकाल की रचना रचना प्रिय प्रवास, प्रेम माधुरी, रामचंद्रिका या रामचरितमानस। तो जो हमारा ऑप्शन ग है रामचंद्रिका, यह रीतिकाल की रचना मानी जाती है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात दे रहा है कि तार सप्तक का प्रकाशन किस समय किया गया, यानी तार सप्तक जो रचना है उसका प्रकाशन किस समय किया गया, उसका सन बताना है। क दे रहा है कि 1943 में किया गया, ख दे रहा है 1843 में, ग दे रहा है उन्नीस सौ तिरपन में किया गया और घ दे रहा है 1833 में किया गया। तो इसका सही जो सन है वह ऑप्शन नंबर क सही है कि 1943 में तार सप्तक का प्रकाशन किया गया था। क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं, जयशंकर प्रसाद की रचना नहीं है। इसमें चार विकल्प हैं, इसमें से ये बताना है कि जयशंकर प्रसाद जी की रचना कौन सी नहीं है। इसमें से तीन रचनाएं जयशंकर प्रसाद जी की हैं और एक रचना जयशंकर प्रसाद जी की नहीं है, वह आपको बताना है। आंसू, झरना, लहर और यामा। तो क दिया है आंसू, ख झरना, ग लहर और घ यामा। इसमें से आपको बताना है कौन जयशंकर प्रसाद जी की रचना नहीं है। तो आंसू को जयशंकर प्रसाद जी ने लिखा है, झरना भी जयशंकर प्रसाद जी ने लिखा है, लहर की भी रचना जयशंकर प्रसाद जी ने किया है, यामा की रचना उन्होंने नहीं किया है, तो यामा जयशंकर प्रसाद जी की रचना नहीं है। अब क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ दिया है लोकायतन के कवि हैं, यानी लोकायतन किसने लिखा है। ऑप्शन क दे रहा है सुमित्रानंदन पंत जी ने लिखा है, ख दिया है जयशंकर प्रसाद जी ने लिखा है, ग दिया है महादेवी वर्मा जी ने लिखा है और घ दिया है निराला जी ने लिखा है। तो इसमें आपको सही ऑप्शन बताना है क्या है कि लोकायतन के कवि हैं। तो लोकायतन के कवि जो ऑप्शन हमारा क है सुमित्रानंदन पंत जी हैं। अगला प्रश्न नंबर दस देखते हैं, छत्रसाल दशक के रचयिता हैं। तो छत्रसाल दशक के रचयिता कौन है? इसमें भी ऑप्शन चार दे रहा है। क दे रहा है मतीराम है, ख दे रहा है भूषण जी हैं, ग दे रहा है घनानंद जी हैं और घ दे रहा है हरिऔध जी हैं। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही है आपको बताना है कि छत्रसाल दशक के रचयिता कौन है। तो ऑप्शन जो हमारा ख है भूषण जी, यानी भूषण जी ने छत्रसाल दशक के लेखक हैं या रचयिता हैं।
अगला क्वेश्चन नंबर ग्यारह दिया है कि हास्य रस का स्थायी भाव होता है, यानी हास्य रस का अस्थायी भाव क्या है यह आपको बताना है। तो इसमें दिया है क हास होता है, ख दे रहा है शोक होता है, ग दे रहा है निवेद होता है और घ दे रहा है रति होता है। तो इसमें आपको बताना है कि हास्य रस का अस्थायी भाव क्या होता है। तो हास्य रस का जो अस्थायी भाव होता है वह हास होता है। तो ऑप्शन जो हमारा क है, विकल्प क सही है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह दिया हुआ है कि यहीं कहीं पर बिखर गई वह भग्न विजय मालासी में कौन सी अलंकार है। इसमें से आपको अलंकार छांट करके लिखना है कौन सा अलंकार है। चार अलंकार के यहाँ नाम दिए गए हैं। क दे रहा है अनुप्रास अलंकार है, ख दे रहा है रूपक अलंकार है, ग दे रहा है उपमा अलंकार है और घ दे रहा है उत्प्रेक्षा अलंकार है। इसमें से कौन सा सही है? यहीं कहीं पर बिखर गई वह भग्न विजय मालासी, यहाँ देखिए सी करके आया है, तो यह हमारा उपमा अलंकार होगा। तो ऑप्शन जो हमारा ग है, ग सही है, यह उपमा अलंकार है। अगला क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। तेरह दे रहा है कि अनुप सॉरी रोला छंद के प्रत्येक चरण में मात्राएं होती हैं। तो रोला छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं वह आपको लिखना है। दे रहा है सोलह होता है, ख दे रहा है बीस होता है, ग दे रहा है चौबीस होता है और घ दे रहा है अट्ठाईस होता है। इसमें से आपको लिखना है कौन सा सही है, सोलह, बीस, चौबीस और अट्ठाईस रोला छंद में। तो ऑप्शन जो हमारा ग है, ग सही है, उसमें चौबीस मात्राएं होती हैं। प्रश्न नंबर चौदह, चौदह दे रहा है कि परिजन शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। परिजन में किस शब्द सॉरी किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। क दे रहा है परि, ख दे रहा है पर, ग दे रहा है प और घ दे रहा है इनमें से कोई नहीं। तो परिजन, तो इसमें जो हमारा उपसर्ग है वह परि है, तो परि यहाँ पर उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह दिया है कि वाक्य के कितने अंग माने गए हैं, यह आपको लिखना है। दो अंग माने गए हैं कि तीन अंग माने गए हैं कि चार या पांच अंग माने गए हैं, यह आपको बताना है कि वाक्य के कितने अंग माने गए हैं। तो ऑप्शन हमारा जो क है, क सही है कि वाक्य के दो अंग माने गए हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह दिया है कि त्रिनेत्र में कौन सा समास है। त्रिनेत्र में कौन सा समास है? तो ऑप्शन क दे रहा है कि द्वंद्व समास है, ख दे रहा है द्विगु समास है, ग दे रहा है कर्मधारय समास है और घ दे रहा है बहुव्रीहि समास है। इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? द्वंद्व, द्विगु और कर्मधारय, बहुव्रीहि, इसमें से कौन सा समास सही है यह आपको छांट के लिखना है। तो त्रिनेत्र में बहुव्रीहि समास है, तो ऑप्शन हमारा जो घ है, घ सही है।
प्रश्न नंबर सत्रह दिया है कि पंछी का तत्सम रूप है, कौन सा सही है? क दे रहा है पंक्षी और ख दे रहा है पक्षी, ख दे ग दे रहा है खग और घ दे रहा है विहग। तो पंक्षी का तत्सम रूप कौन सा है यह आपको छांट करके लिखना है। तो यानी जो पंक्षी का तत्सम रूप है वह पक्षी होता है, तो ऑप्शन हमारा जो ख है, ख सही है। क्वेश्चन नंबर अठारह, पत्र लिखा जाता है में कौन सा वाच्य है? इसमें वाच्य बताना है, कर्तृवाच्य है, कर्मवाच्य है, भाववाच्य है या कोई नहीं है। को कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य, यानी इसमें देखिए हमारा जो कर्म है कर्म प्रधान है, तो ये कर्मवाच्य है, यानी जिसको अंग्रेजी में पैसिव वॉइस भी कहा जाता है, तो ये कर्मवाच्य है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन यानी उन्नीस दे रहा है, युष्मदः शब्द का तृतीया विभक्ति विभक्ति का बहुवचन रूप है, कौन सा है? तो क दे रहा है युवाभ्याम, ख दे रहा है युष्माभि, ग दे रहा है युष्मत और घ दे रहा है युवाओ। यानी युष्मदः शब्द का तृतीया विभक्ति का बहुवचन रूप कौन सा होगा, इसमें से आपको छांट करके लिखना है कौन सा सही है। तो इसका जो ऑप्शन हमारा ख है, ख सही है, युष्माभि, ये हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर बीस दे रहा है कि वह एक गरीब किसान है, इस वाक्य में सर्वनाम है, इसमें से कौन सा सर्वनाम है आपको छांट करके लिखना है। क दे रहा है वह है, ख दे रहा है किसान है, ग दे रहा है गरीब है और घ दे रहा है इसमें से कोई नहीं है। तो इस ऑप्शन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करेंगे। तो फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।